Students, welcome back to Sachin math classes. जो हमारा abstract algebra math चल रहा है उसमें मैंने बहुत सारे टॉपिक ले लिया। अप्रोक्सीमेट आज हमारा सेवनटीन लेक्चर है और इसमें अभी जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो रिपीटेड क्वेश्चन आए हुए हैं वो करवा रहा हूँ। और जो आपके जो टॉपिक करवाया तब ग्रुप नहीं कवर हुआ था वो अभी आज मैं दो क्वेश्चन कराऊंगा सेम टाइप के। ये आपका एग्जाम में फोर मार्क्स का आया हुआ था और अप्रोक्सीमेट सेवन टाइम्स आया हुआ क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, सभी यूनिवर्सिटी के लिए कॉमन है, ठीक है। If G is a group of order 40, किसी ग्रुप का ऑर्डर है 40, H and K are it sub group, H and K क्या है उसके सब ग्रुप है और उनका ऑर्डर सब ग्रुप का ऑर्डर दिया हुआ है, एच का जो सब ग्रुप एच है उसका ऑर्डर दिया हुआ है 20 एंड के का दिया हुआ है 10, ठीक है। Show that H K is sub group of group G, ये एच के दोनों दोनों का कंबाइन मल्टीप्लाई करें तो वो भी क्या है सब ग्रुप होना चाहिए हमारा। एच और के भी सब ग्रुप किसका होना चाहिए, ग्रुप जी का। And further show that order of H intersection K is greater than equal to 5। तो स्टूडेंट्स बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन है, बहुत बहुत इजी और आसान क्वेश्चन है। बस कुछ क्या करना है, मैं जैसे बता रहा हूं वैसे निकालना है, जैसे मैं बता रहा हूं आपको वैसे सोल्व करना है। सबसे पहले क्या है, index of H in group G, जो सब ग्रुप दे रखे हैं उनके इंडेक्स निकालने हैं दोनों के। तो सबसे पहले index of H in group G, index निकालने का क्या फॉर्मूला होता है, ऑर्डर ऑफ जी जो हमें, और नीचे क्या होगा जिसका निकाल रहे हैं, तो हम इधर किसका निकाल रहे हैं, एच का निकाल रहे हैं। ऑर्डर ऑफ ग्रुप कितना है हमारा 40, ऑर्डर ऑफ एच हमारा कितना है 20, तो इसको करेंगे तो हमारा कितना आ गया 2। अभी इंडेक्स ऑफ के निकाल लेते हैं, तो इसका भी ऑर्डर ऑफ जी अपॉन में order of K, order of G कितना है 40 अपॉन ऑर्डर ऑफ के कितना है हमारा 10, इसको कैंसिल करेंगे तो कितना आएगा 4। अभी आपको हमेशा याद रखना है कि इधर से जो हमारा ये ऑर्डर है जिसका भी हमारा 2 आएगा, क्या आएगा 2 आएगा। उसके लिए सिंस देखो मैंने लिखा हुआ है सिंस, क्या लिखा हुआ है, since any sub group of index 2, किसी भी सब ग्रुप का अगर इंडेक्स 2 आ जाता है इन ए ग्रुप, किसी भी इंडेक्स अगर सब ग्रुप का इंडेक्स 2 आ जाता है किसी ग्रुप में, तो वो क्या कहलाता है, नॉर्मल सब ग्रुप कहलाता है ऑफ ग्रुप जी। वो क्या बन जाता है उसका नॉर्मल सब ग्रुप बन जाता है। तो देयरफॉर अब किसका आया है यहाँ पे, एच का आया है कि के का आया है, इंडेक्स 2 एच का आया है। देयरफॉर इधर क्या आएगा, H is a normal sub group of G, तो एच क्या है हमारा नॉर्मल सब ग्रुप है किसका, ग्रुप जी का। उसके बाद क्या लिखना है, and H K is equal to K H हो जाएगा हमारा, क्या हो जाएगा, H K is equal to K H हो जाएगा। और इधर लिख देंगे since H and K are sub group of G and also H K is the sub group of G, ठीक है। तो पहली चीज हमें यही प्रूव करनी थी, H K is the sub group of G, ठीक है, बस इतना सा करना उसके लिए। दूसरा क्वेश्चन इसी में पूछा हुआ, check Order of H intersection K is greater than equal to five. तो इसको कैसे चेक करते हैं स्टूडेंट, बिल्कुल सिंपल सा है। जो हमारा क्या दे रखा है हमें, ऑर्डर ऑफ एच कितना दे रखा है और ऑर्डर ऑफ के कितना दे रखा है। सिंपल सा पहले यही क्वेश्चन है। तो ऑर्डर ऑफ एच हमें ट्वेंटी दे रखा है और ऑर्डर ऑफ एच हमें कितना दे रखा है, टेन दे रखा है। हमें देखना है इन दोनों को कॉमन डिवाइड कौन कर दो, दोनों को डिवाइड करना वो लेना है हमें। वन है तो दोनों को डिवाइड करेगा, उसके बाद टू हमारा दोनों को डिवाइड कर, इन दोनों का लेना ऑर्डर ऑफ एच एंड जो सब ग्रुप है उनका। टू दोनों को डिवाइड कर रहा है, थ्री नहीं करेगा, फोर नहीं कर रहा क्योंकि फोर एट को नहीं करेगा। फिर हमारा फाइव दोनों को कर रहा है, फाइव के बाद हमारा सीधा टेन करेगा। अब टेन के बाद तो जाएगा नहीं क्योंकि टेन से बड़ा तो जाएगा नहीं, क्योंकि ट्वेंटी लेंगे तो ट्वेंटी ट्वेंटी को डिवाइड करेगा, टेन को डिवाइड नहीं करेगा। तो इधर हमारे कितने ऑर्डर ऑफ ग्रुप पॉसिबल है जो मैंने कहा लिए, ये हमारे इनके ये पॉसिबल्स है। अब चेक करते हैं, देखो लेट सबसे पहले मान लेते हैं order of H intersection K हमारा क्या हो, वन हो। इनमें से एक एक को चेक करेंगे अभी। Order of H intersection K हो हमारा वन हो, तो हमारा ऑर्डर ऑफ एच के कितना होगा, क्या है ऑर्डर ऑफ एच के कितना होगा। तो इसका क्या फॉर्मूला होता है, order of H multiply order of K upon में order of H intersection K। इसका ये फॉर्मूला होता है। अगर हमारा वन है तो क्या होगा, देखो ऑर्डर ऑफ एच कितना है ट्वेंटी, ऑर्डर ऑफ के कितना है टेन अपॉन में वन, तो कितना आ गया दो सौ। भाई ऑर्डर ऑफ एच के कितना आ गया दो सौ। भाई पॉसिबल नहीं है क्योंकि हमारा ग्रुप का ऑर्डर कितना है ओनली हमारा फोर्टी, कितना है हमारा फोर्टी, कितना है हमारा फोर्टी। तो ये तो हमारा पॉसिबल ही नहीं है, नॉट पॉसिबल हो गया पहला केस, तो ये तो हमारा नहीं आएगा। Order of H intersection equal to one नहीं है। दूसरा चेक करो, let O H intersection K is equal to, दूसरा क्या हमारा टू ले लेते हैं, तो same formula order of H multiply में order of K upon order of H in union K। तो इनका तो ट्वेंटी है, एक का टेन है और नीचे कितना हो जाएगा टू, क्योंकि हमने टू लेट किया है, तो क्या हो जाएगा हमारा टेन, हंड्रेड। हंड्रेड भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि ये क्या है ऑर्डर ऑफ ग्रुप से ग्रेटर है, तो दूसरा केस भी फेल हो गया। अब तीसरा केस पे चलते हैं, ऑर्डर ऑफ कि अभी किसका तीसरा केस ले लेते हैं, H intersection K is equal to क्या फाइव ले लेते हैं, तो उसके लिए भी हमारा order of H multiply order of K upon में order of H intersection K। तो ये कितना है ट्वेंटी है, ये कितना है टेन है और ये नीचे कितना ले लिया फाइव, तो फाइव से टू पे चला गया भाई फोर्टी। पॉसिबल हो सकता है बिल्कुल, क्योंकि हमारा ऑर्डर ऑफ ग्रुप क्या है फोर्टी है। ये क्या है, या तो हमारा लेस देन इक्वल टू होना चाहिए ग्रुप के और या फिर उसके इक्वल होना चाहिए, तो ये केस है कि हमारा चलेगा, इक्वल हो सकता है। Order of H into K क्या है फाइव के इक्वल हो सकता है। और हमें प्रूव क्या करना था, चेक करना था कि ऐसा है कि फाइव के इक्वल बिल्कुल हो सकता है, यहां तक करेक्ट है। अब इससे ज्यादा ही होगा या इससे कम होगा, एक लास्ट केस और बन सकता है, H intersection K is equal to क्या हो सकता है हमारा टेन हो सकता है। तो order of H order of K upon में order of H intersection K, तो ये कितना हो गया ट्वेंटी मल्टीप्लाई में टेन अपॉन में टेन, इधर से कितना आ जाएगा ट्वेंटी, ये भी क्या है ऑर्डर ऑफ ग्रुप से लेस है, तो ये केस भी पॉसिबल है। तो आपको पता लग गया order of H intersection K, या एक हमारा कितना है फाइव के बराबर आ रहा है, तो फाइव के बराबर का साइन और उससे बड़ा क्या बड़ा भी हो रहा है, तो ग्रेटर देन और इक्वल टू फाइव होगा, ठीक है। ऑर्डर क्या होगा greater than equal to five, equal to का क्यों है क्योंकि पांच पे जा रहा है और दस इससे बड़ा है तो दस पे भी जा रहा है, तो ये हमारा हो गया इसका आंसर, ये प्रूव भी हो गया, हेंस प्रूव्ड। बताओ, और ये क्वेश्चन फोर मार्क्स का बार बार आ रहा है, सेम क्वेश्चन अगला है आपके लिए, ठीक है, सेम क्वेश्चन अगला है। इसमें क्या है, एक मिनट रुको स्टूडेंट्स, मैंने सेम कॉपी कर दिया, एक सेकंड रुको, आप होल्ड करो। इसमें हम एक कोई भी नेक्स्ट क्वेश्चन में एक आपके लिए कोई जो आपका मन करे वो ले लो, कोई दिक्कत नहीं है। मैं ऑर्डर ऑफ ग्रुप यहाँ पे डाल देता हूँ थर्टी सिक्स और एच और के का सब ग्रुप का डाल देता हूँ एटीन और नाइन, ठीक है, और आपको चेक करना है थ्री से, ये चेक करना है, ठीक है। तो बिल्कुल ठीक सा क्वेश्चन है, ये मैंने पूरा कॉपी कर रखा है एज it is, ठीक है। आपको चेक करना है same order of G upon index निकालना है सबसे पहले तो, तो ऑर्डर ऑफ ग्रुप कितना दिया हुआ थर्टी सिक्स, ऑर्डर ऑफ एच कितना दिया हुआ है हमारा अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, इंडेक्स इसका टू आ गया, देखो अगला का देखो छत्तीस अपॉन में नौ, नौ चौक छत्तीस, तो इसका इंडेक्स चार है। हमें किसका इंडेक्स देखना है जो इसका टू आए, हमें किसका इंडेक्स देखना है जिसका टू आए, इंडेक्स टू किसका आया है यहाँ पे एच का है, तो एच क्या हो जाएगा, इंडेक्स क्या आ जाए जिसका टू आ जाए, ठीक है। तो यहाँ पे therefore X is a normal sub group of G, same line repeat करना है आपको। अब आगे क्या क्या केस हो सकता है, ये तो ये पार्ट तो प्रूव हो गया हमारा। अब नीचे क्या है, order of H intersection K is greater than equal to three, हमें तो ये चेक करना है। इसके लिए ऑर्डर ऑफ एच और ऑर्डर ऑफ के पता होना चाहिए, तो इसके लिए ये अठारह है और ये हमारा नौ है, और ऑर्डर ऑफ ग्रुप कितना है हमारा थर्टी सिक्स। अब इससे ऐसे नंबर्स लेने हैं जो इनको दोनों को डिवाइड करे, तो वन तो सबको करता है, उसके बाद तीन दोनों को डिवाइड कर रहा है और उसके बाद नौ तीनों को डिवाइड कर रहा है। और फिर से हम पहला केस चेक करेंगे तो हमारा एक सौ बावन आएगा जो कि पॉसिबल नहीं है। दूसरा हमारा चौवन आएगा, ये भी पॉसिबल नहीं है क्योंकि ऑर्डर ऑफ ग्रुप हमारा कितना है थर्टी सिक्स है। फिर थर्ड केस लेंगे, थर्ड केस में हमारा क्या आ जाएगा, ये इससे लेस आएगा, तो ये केस हमारा पॉसिबल है। तो ये हम बिल्कुल बोल सकते हैं कि ऑर्डर ऑफ जो ग्रुप है वो थ्री के इक्वल नहीं होगा हमारा। ऑर्डर ऑफ ग्रुप क्या है, थ्री के इक्वल नहीं होगा, इससे बड़ा होगा हमारा। क्या है, क्या होगा, इससे बड़ा होगा हमारा। तो ये बात आपको बिल्कुल अच्छी तरह ध्यान में रखनी है। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इन पे आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और भी मैं नेक्स्ट लेक्चर में लेके आऊंगा आपके लिए। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you. और thank you, sorry एक मिनट एक मिनट स्टूडेंट्स, ये ग्रेटर देन थ्री है ना कि less than, sorry equal to three है। हमें क्या करना है, इससे बड़ा होना चाहिए। तो ये हमारा थ्री से बड़ा ही आ रहा है, क्या है थ्री पे तो हमारा पॉसिबल ही नहीं हो रहा है यहाँ पे, और ये फिफ्टी फोर दिया हुआ है, ठीक है, ये फिफ्टी थ्री दिया हुआ है और ऑर्डर ग्रुप हमारा थर्टी सिक्स है, तो ये तो पॉसिबल नहीं है, क्या हमारा थ्री से बड़ा होना चाहिए। तो ये लेस देन इक्वल टू का साइन यहाँ पे आप हटा दो। Okay, thank you.